सुप्रभात बच्चों बच्चों, आज हम संस्कृत विषय के अंतर्गत अष्टम पाठ चतुर श्रृगाल नामक पाठ का अध्ययन करेंगे। बच्चों, आपने बचपन में बहुत कहानियाँ सुनी होंगी। तो आज हम उन्हीं कहानियों में से एक कहानी संस्कृत भाषा में पढ़ेंगे, जो है आपकी चतुर सियार की कहानी। और बच्चों, यह एक चित्रकथा है। चित्रकथा का अर्थ होता है वह कहानी जो चित्रों के माध्यम से प्रस्तुत की जाती है। चलिए अब, लेकिन यहाँ पर जो कि हमें संस्कृत में पढ़ना है तो आप इसे ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा कि संस्कृत शब्दों का क्या अर्थ होता है। ग्रीष्म काल अर्थात गर्मियों के दिन, काकः अर्थात कवा, वृक्ष छायायाम वृक्ष की छाया में, पूरिकाम अर्थात पूड़ी, खादती मीन्स खादता है। गर्मियों के दिन कवा वृक्ष की छाया में पूरी खाता है। तदा श्रृगालः आगच्छति। तदा मीन्स वहाँ, तभी। श्रृगालः आगच्छति, वहाँ एक सियार आता है। शीघ्रम काकः वृक्षायाम उपस्थित उपविशति। सियार को देखकर कौवा क्या करता है? कौवा जल्दी से पेड़ की शाखा पर बैठ जाता है। शीघ्रम अर्थात जल्दी से, काका मीन्स कौवा, वृक्ष छायायाम शाखायाम यानी वृक्ष की शाखा पर उपविशति मीन्स ऊपर बैठ जाता है। श्रृगालः काकम कथयति। जब कौवा पेड़ की शाखा पर बैठ जाता है तो सियार को लगता है कि इसकी पूड़ी कैसी ली जाए। सियार कौवे से कहता है, श्रृगालः काकम कथयति, अर्थात सियार कौवे से कहता है, काकः राजः, काकः राज यानी कौवा राज, एकम गीतम गायतु, एक गीत गाओ। तव गीतम तुम्हारा गीत अति मधुरम भवति, बहुत ही मधुर होता है अर्थात मीठा होता है। उसकी बात सुनकर जो मूर्ख कौवा होता है, जब कोई किसी की प्रशंसा करता है तो क्या होता है, वो व्यक्ति खुश हो जाता है। मूढ़ यानी मूर्ख, काकः गीतम गायति, उसकी बात सुनकर मूर्ख कौवा गीत गाता है। पूरी का अर्थ पूड़ी, नीचे यानी नीचे, पतती मीन्स गिरती है, तभी पूड़ी उसके मुंह से नीचे गिर जाती है।
चतुरः श्रृगालः पूरिकां सहितं धावति। चतुर सियार पूड़ी लेकर भाग जाता है और जैसे ही कौवे के मुँह से पूड़ी गिरती है तो चतुर सियार क्या करता है, उस पूड़ी को लेकर लेकर भाग जाता है। और इसके बाद तो बच्चों, ये इस कहानी को अगर हम अपनी भाषा में कहें तो जैसे आप कह सकते हैं कि एक कौवा था, वह एक दिन किसी पेड़ पर बैठकर वह पूड़ी खा रहा था, तभी एक सियार आता है और पूड़ी लेने के लालच में वह कौवे की प्रशंसा करता है, जिससे कौवा प्रसन्न होकर गान, गीत गाने के लिए अपनी, अपना जैसे ही चोंच खोलता है तो उसका पूड़ी नीचे गिर जाता है और सियार उसको लेकर भाग जाता है। तो इस कवा, इस कहानी से बच्चों हमको यही संदेश मिलता है कि जब भी कोई हमारी प्रशंसा करे तो पहले आप सोचिए कि वह हमारी प्रशंसा क्यों कर रहा है, उसके बाद ही आप कुछ कहिए। यानी किसी की झूठी प्रशंसा में हमें अपना संतोष या संयम नहीं खोना चाहिए। अब चलिए इसके शब्दार्थ को हम एक बार देख लेते हैं। काकः का अर्थ है कौवा, पूरी काम का अर्थ है पूरी, तदा का अर्थ है तभी, और उपविशति का अर्थ है बैठता है। मूठ, मूढ़ का अर्थ मूर्ख, और पतति का अर्थ गिरता है या गिरती है। और धावती का अर्थ होता है बच्चों भागता है या भागती है। तो बच्चों इस पाठ को आप एक बार फिर से पढ़ेंगे और उसके बाद हम मिलेंगे आपसे अगली कक्षा में। तब तक आप घर में रहिए और पढ़ाई पर ध्यान दीजिए।